Hello friends, welcome to SEEKHSHA। तो तैयारी सबकी ज़ोरों शोरों से चल रही होगी, पूरी उम्मीद करता हूँ, ठीक है, और चलती भी रहनी चाहिए। डेली प्रैक्टिस करनी है, डेली पढ़ाई करनी है, हौसला बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है, पेपर की टेंशन नहीं लेनी है ज़्यादा, ठीक है। चलिए, तो कोड्स ऑन Wages, अ, जो 2019 का कोड है उससे रिलेटेड एक वीडियो ऑलरेडी देख चुके हैं और ये आपका सेकंड पार्ट रहेगा, ठीक है। तो जैसे कि मैंने आपको पहली वीडियो में बताया था, क्विकली एक चीज़ रिपीट करना चाहूँगा कि जो भी आपका कोड जो हम पढ़ेंगे अभी, आगे के तीन कोड्स भी अभी और भी देखने हैं जो आपके 2019 में आए थे, तो एक चीज़ ये ध्यान में रखनी है कि हम पेपर के हिसाब से पढ़ रहे हैं और बहुत सी चीज़ें इसमें छोड़ते हुए चलेंगे। अगर आपने जो मैं वीडियोस डाल रहा हूँ या जो पीडीएफ आपको मिल रही हैं, अगर आपने वो कर ली तो उसके बाहर क्वेश्चन नहीं आएगा, ये मेरी गारंटी है, ठीक है। चलिए, और किसी को कोई भी डाउट होता है, एक और इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, तो आप ईमेल कर सकते हो शिक्षित शिक्षा एट the rate Gmail के ऊपर, ठीक है। कमेंट सेक्शन में भी डाउट पोस्ट कर सकते हो या फिर आप व्हाट्सएप कर सकते हो इस नंबर के ऊपर, ठीक है। ये सारे ऑप्शंस आपके पास अवेलेबल हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो कोड ऑन Wages में <clears throat> आज के टॉपिक में payment of Wages and bonus का टॉपिक देखेंगे कि इससे रिलेटेड क्या प्रोविजंस हैं, फिर central and state advisory board से रिलेटेड क्या प्रोविजंस है, इसके बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं पेमेंट ऑफ Wages की। तो पेमेंट ऑफ Wages में सबसे पहले देखते हैं मोड ऑफ पेमेंट क्या रहेगा अकॉर्डिंग टू द कोड। तो आपका जो वेज कोड है वो क्या कहता है कि जो भी पेमेंट करनी है, जो भी आपने Wages पे करनी है एम्प्लॉयर ने, वो करंट कॉइन या करेंसी नोट्स जो कंट्री के अंदर सर्कुलेशन में है उसके थ्रू आपको करनी है, या फिर चेक के थ्रू करनी है, या फिर एम्प्लॉयर जो है वो डायरेक्टली, अ, एम्प्लॉय के बैंक अकाउंट में भी पैसा डाल सकता है। अब इससे हमें एक चीज समझ में आती है, जैसे फॉर एग्जांपल कोई एम्प्लॉयर है, ठीक है, वो एक प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर कर रहा है, ठीक है, तो वो एम्प्लॉय को ये नहीं कह सकता कि मैं Wages की जगह तुझे प्रोडक्ट दे देता हूं, नहीं। वेज कोड में साफ-साफ लिखा गया है कि आपको जो करेंसी है सर्कुलेशन में कंट्री में, वो उसी के में आपको उसको Wages पे करनी है और किसी चीज में नहीं, ठीक है। उसके अलावा ये आपके वेज कोड में सरकार ने एक और प्रोविजन रख दिया। सरकार कहती है कि जो अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट है, अब अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट की डेफिनेशन जो है हम प्रीवियस लेक्चर में पहले ही देख चुके हैं, ठीक है। तो सरकार कहती है इस कोड में कि अप्रोप्रिएट जो भी गवर्नमेंट है वो एक नोटिफिकेशन लेकर के आ सकती है जिसमें वो स्पेसिफाई कर सकती है कि कोई स्पेसिफिक इंडस्ट्री, जैसे फॉर एग्जांपल मैं सिर्फ एक एग्जांपल ले रहा हूं, सरकार, भारत सरकार एक नोटिफिकेशन ले आई कि टेक्सटाइल इंडस्ट्री जो है, तो टेक्सटाइल इंडस्ट्री के जितने एम्प्लॉयर हैं वो अपने एम्प्लॉयज को वेजेस जो हैं सिर्फ या तो चेक के थ्रू देंगे या फिर डायरेक्टली उनके बैंक अकाउंट में क्रेडिट की जाएगी। ठीक है, डायरेक्टली या तो चेक के थ्रू या बैंक अकाउंट, यानी कि कैश ट्रांजैक्शन नहीं होगी सैलरीज में। क्या नहीं होगा? कैश ट्रांजैक्शंस नहीं होगा। तो ये गवर्नमेंट प्रोवाइड कर सकती है स्पेसिफिक इंडस्ट्रियल सेक्टर्स के लिए या स्पेसिफिक एस्टैब्लिशमेंट के लिए या सारी इंडस्ट्रीज के लिए भी कर सकती है, वो सरकार के ऊपर है। ठीक है, तो इससे क्या होगा, एक तो, अ, जो एम्प्लॉइज हैं वो एक लीगल एम्बिट में आ जाएँगे। ठीक है, सरकार बेटर ट्रैक कर पाएगी, ऑर्गेनाइज्ड सेक्टर की तरफ जो है इंडियन इकोनॉमी मूव करनी शुरू हो जाएगी। दूसरा, जो कैश ट्रांजैक्शंस हैं, अनरिकॉर्डेड कैश ट्रांजैक्शंस हैं, जिससे इलीगल मनी और ये सारी चीजें रहती हैं, ठीक है, प्रॉपर बेनिफिट्स नहीं पहुँच पाते एम्प्लॉइज तक, वो सारी चीजें यहाँ पर टैकल हो सकती हैं। तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन में इस तरह के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट, वेज पीरियड। सरकार कहती है कि एम्प्लॉयर के ऊपर सरकार ने छोड़ दिया है इस वेज कोड में। तो वेज कोड क्या बोल रहा है कि एम्प्लॉयर जो वेज देने का पीरियड है, यानी कि तनख्वाह कब कब मिलेगी, डेली बेसिस पे तनख्वाह दी जा सकती है, वीकली बेसिस के ऊपर दी जा सकती है, फोर्टनाइटली यानी कि 14 डेज। ठीक है, फोर्टनाइटली जनरली हम क्या कंसीडर करते हैं कि 14 दिन बाद आप सैलरी पे कर रहे हो, तो आप हर 14 दिन बाद सैलरी पे करो या फिर आप हर महीने सैलरी पे करो। ठीक है, तो चार ऑप्शंस है अपने पास, डेली के, वीकली के, फोर्टनाइटली के और मंथली के। सीधा सीधा क्वेश्चन बन सकता है, बहुत आसान सा, लेकिन पेपर में जिसने वेज कोड नहीं पढ़ा होगा वो घूम के रह जाएगा। सीधा क्वेश्चन पूछ लेंगे कि in the wage code of 2019 an employer can pay the employ salary in which period, what is the wage period, कि भाई डेली का है, वीकली का है, फोर्टनाइटली का है, मंथली का है, आप कह दोगे ऑल ऑफ द अबव है। ठीक है, साथ ही एक बात और भी लिखी गई है कि कोई भी एम्प्लॉयर वेज पीरियड जो है वो एक महीने से ज्यादा का नहीं रख सकता, यानी कि कल को कोई एम्प्लॉयर ये नहीं कह सकता कि मैं दो महीने में तेरे को एक बार सैलरी दिया करूँगा। ठीक है, तो वो इलीगल हो जाएगा, वो वेज कोड की वॉयलेशन हो जाएगी। ठीक है जी, उसके बाद अगर किसी एम्प्लॉय को रिमूव कर दिया गया है या डिसमिस कर दिया गया है, निकाल दिया गया है उसको, या उसने रिजाइन कर दिया है, ठीक है, या फिर जो, अ, फैक्ट्री थी जिसमें वो एम्प्लॉयड था या जो एस्टेब्लिशमेंट थी जिसमें वो एम्प्लॉयड था वो बंद हो गई है, वो क्लोज हो गई है, तो उस केस में जो वेजेस हैं, जो उसकी पेंडिंग वेजेस हैं, वो दो दिन के अंदर अंदर, टू वर्किंग डेज के अंदर अंदर एम्प्लॉयर को उसको पे करनी होंगी। ठीक है, अगर उसको निकाल दिया है, अगर उसने रिजाइन कर दिया है, ठीक है, अगर, अ, जो फैक्ट्री है वो बंद हो गई है, तो दो दिन के अंदर अंदर उसकी वेजेस जो है वो पे करनी होंगी। एंड ये टू वर्किंग डेज है, ठीक है, अगर बीच में संडे आ गया तो वो काउंट नहीं होगा। ओके, चलिए, वैसे इतना डेप्थ में वो नहीं जाएगा कि संडे मंडे, पर आपको ये याद रखना है two working days, direct question यहां पर भी फॉर्म हो सकता है।
चलिए उसके बाद deduction from the wages allowed, तो क्या-क्या डिडक्शंस अलाउड हैं वेजेस में से, यानी कि जब वेज कैलकुलेट, जब वेज पे करने का टाइम आएगा, फॉर एग्जांपल एक महीने बाद किसी की सैलरी पंद्रह हजार रुपए है, ठीक है, अब उसको पंद्रह हजार रुपए पे करने हैं हर महीने, उसकी सैलरी है, उसकी वेजेस हैं। अब इसमें से एम्प्लॉय इस पंद्रह हजार रुपए में से क्या-क्या काट सकता है, क्या-क्या काटना उसको अलाउड है। सबसे पहले अगर कोई भी फाइन लगा है एम्प्लॉय के ऊपर, ठीक है, फॉर एग्जांपल किसी इंडस्ट्री में ये का, कानून रखा गया है कि अगर कोई एम्प्लॉय लेट आता है तो उसको फाइन पे करना पड़ेगा, ठीक है, तो वो कट, कटेगा उसके वेजेस में से। अगर वो छुट्टी मारता है, एब्सेंस ऑफ ड्यूटी है, ठीक, डिडक्शन फॉर डैमेज टू और लॉस ऑफ गुड्स और लॉस ऑफ मनी, अगर एम्प्लॉय की गलती की वजह से कोई गुड्स डैमेज हो रहे हैं या कंपनी की कोई पैसे, अ, गुम गए हैं तो उस केस में। डिडक्शन फॉर हाउस एकोमोडेशन, अगर कंपनी हाउस एकोमोडेशन के लिए, अ, उसको पे कर रही है तो वो भी उसकी वेजेस में से डिडक्ट किया जाएगा। अगर कोई और अमेनिटीज और सर्विसेज प्रोवाइड की जा रही हैं वो भी वेजेस में से डिडक्ट किया जाएगा। जैसे फॉर एग्जांपल कई बार क्या होता है, जो कंपनीज होती हैं वो कहती हैं, वो क्लब मेंबरशिप देती हैं अपने स्टाफ को, क्लब मेंबरशिप देती है, और इस क्लब मेंबरशिप के लिए कंपनीज जो है कुछ पैसे चार्ज करती हैं, तो वो जो फीस होती है जो कंपनी चार्ज करती है वो वेजेस में से रिड्यूस होगा। उसके बाद deduction for the recovery of advances and loan, अगर एम्प्लॉय ने एम्प्लॉयर से कोई लोन लिया हुआ है तो उस लोन की रिकवरी के लिए भी या इंस्टॉलमेंट के लिए या इंटरेस्ट के लिए भी उसकी वेजेस में से पैसा डिडक्ट किया जा सकता है, ठीक है। इनकम टैक्स पे करने के लिए जैसे कई जगहों पर होता है टीडीएस होता है, टैक्स डिडक्टेड एट सोर्स का प्रोविजन होता है कि जो सैलरी आएगी वो टैक्स काटने के बाद आएगी, एम्प्लॉयर अपने एंड पर ही टैक्स पहले से काट लेता है, ठीक है जी, तो उस केस में वो भी उसकी वेजेस में से डिडक्ट हो जाएगा। Next, deduction for subscription to and for the payment of advances from any social security fund, जैसे कोई प्रोविडेंट फंड है या पेंशन फंड है तो उसमें जो, जो प्रोविडेंट फंड का कंट्रीब्यूशन इंप्लॉय के एंड पे से होगा वो उसकी वेजेस में से डिडक्ट होगा, ठीक है। कोऑपरेटिव सोसाइटी में अगर कोई पेमेंट हो रही है इंप्लॉय के एंड से, ठीक है। ट्रेड यूनियन की फीस होती है, देखो ट्रेड यूनियन के मेंबर्स होते हैं एम्प्लॉइज, अब जो भी जिस भी ट्रेड यूनियन के वो मेंबर होते हैं उन ट्रेड यूनियंस की जनरली कोई ना कोई फीस होती है, ठीक है। तो फीस कई बार क्या होता है, एम्प्लॉयर ही एम्प्लॉइज के बिहाफ पे ट्रेड यूनियन को पे कर देता है, ठीक है, तो उस केस में एम्प्लॉयर जो है वो उसकी वेजेस में से डिडक्ट कर लेगा। ऑलराइट, उसके बाद जो आपका prime minister national relief fund है या सेंट्रल गवर्नमेंट और बहुत सारे फंड्स निकाल कर लेकर आती रहती है, जैसे अभी जब कोविड का समय चल रहा था तो पीएम केयर फंड आया था, ठीक है, तो उस केस में इंप्लॉइज की ऑथराइजेशन, पहले इंप्लॉय की ऑथराइजेशन मिलेगी, इंप्लॉय ऑथराइज करेगा, उसके बाद इंप्लॉयर जो है उसकी वेजेस में से इन फंड में से जो कंट्रीब्यूशन जाएगा वो अपने आप डिडक्ट कर लेगा। ओके, एक इंपॉर्टेंट नोट अब आपने यहां पर ध्यान रखना है, ये जितनी हमने डिडक्शंस देखी हैं अभी तक, ठीक है, in any wage period, for example monthly ही है, तो मंथली जो डिडक्शन होगी वो 50% से ज्यादा क्रॉस नहीं कर सकती। फॉर एग्जाम्पल मैंने आपको कहा था कि महीने की तनख्वाह पंद्रह हजार रुपए है, तो मैक्सिमम डिडक्शन जो एक महीने में की जा सकती है वो इस पंद्रह हजार का 50% यानी कि 7500 है। इससे ज्यादा डिडक्शंस एक महीने में नहीं की जा सकती। ठीक है, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये 50% आपने याद रखना है, डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जा सकता है। 50% से ज्यादा डिडक्शंस एक्सीड नहीं कर सकती according to the wage code of 2019। चलिए अब नेक्स्ट आ जाते हैं पेमेंट ऑफ बोनस के ऊपर। ठीक है, पेमेंट ऑफ बोनस में अपने लिए क्या-क्या इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले तो हमें ये पता होना चाहिए, ये जो बोनस के बहुत सारे प्रोविजंस हैं जो मैंने अभी कवर यहाँ पर नहीं किए हैं क्योंकि वो अपने एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट नहीं है, बहुत ज्यादा लीगल, अ, एरियाज हैं वो और टेक्निकल एरियाज हैं, तो पेपर में नहीं आएगा। लेकिन अपने को ये पता होना चाहिए जो ये बोनस वाला चैप्टर है वेज कोड में, ये कहां कहां पर नहीं लगेगा। ठीक है, तो जो लाइफ इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन के एम्प्लॉइज हैं वहां पर नहीं लगेगा। ठीक है, सीमैन, सीमैन जो भी डिफाइंड है मर्चेंट शिपिंग एक्ट में, 1958 के मर्चेंट शिपिंग एक्ट में सीमैन की डेफिनेशन गिवन है, अपने लिए इंपॉर्टेंट नहीं है सीमैन की डेफिनेशन याद करना, अपने लिए क्लॉज और सेक्शन वगैरह भी इंपॉर्टेंट नहीं है। अपने को बस ये याद रखना है कि जो सीमैन आते हैं मर्चेंट शिपिंग एक्ट में, वो उनको, उनके ऊपर भी आपका पेमेंट ऑफ बोनस वाला चैप्टर नहीं लगेगा। ठीक है, उसके बाद एम्प्लॉइज रजिस्टर्ड और listed under any scheme made under the dock workers. ठीक है, तो डॉक वर्कर्स जो है वो भी यहां पर नहीं आएंगे। Employees employed by an establishment under the authority of any department of the central government or a state government or a local authority. तो सेंट्रल गवर्नमेंट के मुलाजिम, स्टेट गवर्नमेंट के मुलाजिम और लोकल अथॉरिटी जो है यहां पर आपके पेमेंट ऑफ बोनस में कवर नहीं होंगे, इस चैप्टर में, वेज कोड में वो नहीं आएंगे। ठीक है, उसके बाद रेड क्रॉस सोसाइटी में जो एम्प्लॉइज हैं वो नहीं आएंगे। यूनिवर्सिटीज और एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस में जो एम्प्लॉइज हैं वो भी इस पेमेंट ऑफ बोनस की कैटेगरी में नहीं आएंगे। ठीक है, hospitals, chamber of commerce, social welfare institutions जो नॉट फॉर प्रॉफिट इंस्टीट्यूशंस हैं वो भी आपके पेमेंट ऑफ बोनस के चैप्टर में कवर नहीं होंगे। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के एम्प्लॉइज भी इसमें नहीं आएंगे। Employees employed by the public sector financial institutions other than the banking company, बाकी के बैंक आएंगे, ठीक है, लेकिन बाकी के फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस नहीं आएंगे। जैसे आपके फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हो गए भाई, सेबी हो गया, ठीक है, तो सेबी नहीं आएगा, सिडबी हो गया, तो ये सारे नहीं आएंगे, नाबार्ड हो गया, ये नहीं आएंगे, लेकिन बाकी के जो बैंक हैं जैसे state bank of India, PNB, वो सब आएंगे। ठीक है, employees employed by inland water transport establishment, ये भी आपके इसमें नहीं आएंगे पेमेंट ऑफ बोनस वाले चैप्टर में। Employees of any other establishment, अब ये लिस्ट एक गिवन है, उसके बाद सरकार ने वेज कोड में ये भी लिख दिया कि आगे चलकर अगर हमें लगेगा कि कोई एस्टैब्लिशमेंट है जिसके ऊपर ये पेमेंट ऑफ बोनस वाला चैप्टर नहीं लगना चाहिए, उसके लिए हम एक नोटिफिकेशन निकाल के उसको भी एग्जेम्प्ट कर सकते हैं। तो सेंट्रल गवर्नमेंट के पास ये अथॉरिटी दी गई है।
चलिए अब बात करेंगे advisory board, most important part of this wage code. सबसे ज्यादा सवाल इसी में से बनने के चांसेस हैं और काफी इंपॉर्टेंट है, तो इसको ध्यान से सुनना है। तो सेंट्रल गवर्नमेंट एक सेंट्रल एडवाइजरी बोर्ड बनाएगी, ठीक है। पहले तो हम इस बोर्ड को कॉन्स्टिट्यूट कैसे किया जाएगा, इस बोर्ड में कौन-कौन होगा वो देखते हैं। सबसे पहले तो एम्प्लॉयर्स होंगे इसमें, जो लोग, अ, एम्प्लॉयर्स को रिप्रेजेंट करेंगे, फिर कुछ लोग होंगे जो एम्प्लॉइज को रिप्रेजेंट करेंगे। अब एक प्रोविजन यहां पर यह है कि एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय के रिप्रेजेंटेटिव इक्वल होने चाहिए नंबर में। फॉर एग्जांपल अगर पांच लोग एम्प्लॉयर्स के, अ, चुने जा रहे हैं तो पांच लोग ही एम्प्लॉइज के रिप्रेजेंटेटिव भी चुने जाएंगे। उसके बाद independent person not exceeding one third of the total members of the board. Now for example अगर टोटल मेंबरशिप जो है पंद्रह की डिसाइड किया सरकार ने कि हमने एडवाइजरी बोर्ड में पंद्रह लोग रखने हैं, तो पंद्रह का वन थर्ड कितना होगा, पांच, ठीक है। तो ये पांच से ज्यादा नहीं हो सकते। उसके बाद पांच जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं वो स्टेट गवर्नमेंट के होंगे, पांच रिप्रेजेंटेटिव्स होंगे स्टेट गवर्नमेंट के, और उनको भी नॉमिनेट कौन करेगी, सेंट्रल गवर्नमेंट, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, एम्प्लॉयर्स के रिप्रेजेंटेटिव, एम्प्लॉइज के रिप्रेजेंटेटिव, वन थर्ड जो है इंडिपेंडेंट पीपल होंगे और पांच लोग जो है स्टेट गवर्नमेंट के होंगे। ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट प्रोविजन है, डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जा सकता है, डायरेक्ट क्वेश्चन इसके ऊपर बनेगा एडवाइजरी बोर्ड के ऊपर। ऑलराइट, चलिए उसके बाद one third of the member shall be women. इस बोर्ड में फॉर एग्जांपल अगर पंद्रह, अ, जो बोर्ड की स्ट्रेंथ है, मैं एक सिर्फ एग्जांपल ले रहा हूं, तो एक तिहाई इसमें से औरतें होनी चाहिए, यानी कि पांच औरतें इसमें मिनिमम होनी चाहिए। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। The chairperson will be selected by the central government. Central government जो इंडिपेंडेंट मेंबर्स हैं, जो इंडिपेंडेंट मेंबर्स चुने जाएंगे, उनमें से एक व्यक्ति को इस बोर्ड का चेयरपर्सन बना देगी, और ये अथॉरिटी किसके पास है, सेंट्रल गवर्नमेंट के पास। Once again a very important point, alright. चलिए अब सेंट्रल एडवाइजरी बोर्ड का काम क्या होगा, ये एडवाइस करेगी सेंट्रल गवर्नमेंट को किन इश्यूज के ऊपर, वो इश्यूज देख लेते हैं। अगर मिनिमम वेजेस को रिवाइज करना है या फिक्स करना है तो उससे रिलेटेड सारे मैटर्स के ऊपर ये सेंट्रल गवर्नमेंट को जो है एडवाइस करेगी, ठीक है। एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज वुमेन के लिए कैसे इंक्रीज की जाए, ठीक है। The extent to which women may be employed in such establishment और employments as the central government में, ठीक है। सेंट्रल गवर्नमेंट ब-, ऐसा नॉर्म भी, अ, फिक्स कर सकती है, सेंट्रल एडवाइजरी बोर्ड उसको गाइड करेगा। For example central advisory board कह दे कि इस पर्टिकुलर इंडस्ट्री में, एबीसी इंडस्ट्री में कम से कम वन थर्ड जो है वुमेन एम्प्लॉयमेंट होनी चाहिए, तो उसके ऊपर भी जो है एडवाइजरी बोर्ड सेंट्रल गवर्नमेंट को एडवाइस करेगा, ठीक है। और बाकी की भी जो चीजें हैं, जो इस कोड से रिलेटेड कोई भी मैटर है, तो वो सेंट्रल गवर्नमेंट को एडवाइस इसमें करेगा, ऑलराइट। और साथ ही साथ सेंट्रल बोर्ड, इस सेंट्रल एडवाइजरी बोर्ड की डायरेक्शंस के ऊपर, इस सेंट्रल एडवाइजरी बोर्ड की एडवाइस के ऊपर, सॉरी, जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो स्टेट गवर्नमेंट को भी जो डायरेक्शंस है वो इशू कर सकती है अगर एडवाइजरी बोर्ड की ऐसी कोई, अ, एडवाइस सेंट्रल गवर्नमेंट के पास आती है। ओके, इसके बाद सेंट्रल गवर्नमेंट तो करेगी ही एक सेंट्रल एडवाइजरी बोर्ड कॉन्स्टिट्यूट, उसके अलावा जो स्टेट गवर्नमेंट्स हैं वो भी अपना स्टेट एडवाइजरी बोर्ड कॉन्स्टिट्यूट करेंगी और ये भी स्टेट गवर्नमेंट को एडवाइस करेंगी उन्हीं सब मैटर्स के अंदर जिन सब मैटर्स के अंदर central advisory board central government को कर रहा है, ठीक है। तो ये अब हम यहां पर रिपीट नहीं करेंगे, ठीक है। और एक इंपॉर्टेंट चीज आपने ये भी याद रखनी है, जो कॉम्पोजिशन है स्टेट एडवाइजरी बोर्ड का वो सेंट्रल एडवाइजरी बोर्ड जैसा ही रहेगा, ठीक है। Equal number of employers, equal number of employees, one third independent people है, उसके बाद आपका वन थर्ड जो है वुमेन रिप्रेजेंटेटिव्स आ जाएगा और एक चेयरपर्सन होगा जिसको स्टेट गवर्नमेंट जो है सिलेक्ट करेगी, ठीक है। तो बिल्कुल सेम कॉम्पोजिशन है और पर्पस भी सेम है। ऑलराइट, चलिए ओके, तो इस वीडियो में इतना ही करना था हमें। पेमेंट ऑफ Wages हमने कर लिया है, बोनस हमने कर लिया है, central and state advisory board के बारे में कर लिया है, बहुत सारे फैक्ट्स देखे हैं। अगर ये आप कर लेते हो तो डेफिनेटली आपका क्वेश्चन अगर वेज कोड से कोई आता है तो वो नहीं छूटेगा, ठीक है। इसके बाद एक थर्ड पार्ट और होगा जिसमें हम कंप्लीट कर देंगे फिर वेज कोड को। ओके, चलिए तो अभी के लिए इतना ही दोस्तों। Thank you very much. Comment करके जरूर बताइएगा वीडियो कैसा लगा, और अगर अच्छा लगे तो शेयर और लाइक भी जरूर कीजिएगा। All the best and bye bye.